दोस्तों, हफ्ते में एक दिन ऐसा ज़रूर आता है कि जब मेरा मन बिल्कुल नहीं मानता और मन करता है कोई बढ़िया सी चटपटी सी चीज़ खाई जाए और खासकर नॉनवेज में। तो मैं क्या करता हूँ, एक किलो चिकन लेके आता हूँ बाहर से, फटाफट से उसको बनाता हूँ और ऐसा ज़बरदस्त चटपटा चिकन बनाता हूँ ना मैं घर पे कि सब अपनी उंगलियाँ चाटते रह जाते हैं और पहले निवाले में ही ऐसी आवाज़ आती है और वो जो चटकारा रहता है वो बहुत ही यादगार रहता है। दोस्तों, आज जो मैं चिकन चटपटा की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ये मेरा तरीका है बनाने का और इस तरीके से आप अपने घर पे एक बार ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। चिकन चटपटा बनाने के लिए आपको एक किलो चिकन ले लेना है, उसको अच्छी तरीके से क्लीन एंड वॉश कर लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे दही का इस्तेमाल किया है, 200 ग्राम गाढ़ा दही लेना है आपको, खट्टा नहीं होना चाहिए। जो मार्केट में नॉर्मल दही मिलता है हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। उसी के साथ में यहाँ पे मेरे पास नींबू का रस है, मैंने एक बड़ा नींबू लिया, उसका सारा रस चिकन के अंदर ऐड कर दिया और उसी के साथ में हम एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे और यहाँ पे इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। दोस्तों, चटपटा चिकन का सिंपल सा मैरिनेशन है, इसके अंदर और कोई आइटम आपको ऐड नहीं करना, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी आपको। तो इस चिकन को हम मैरिनेट होने देते हैं जब तक हम अपनी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। जितने समय तक आप चिकन को मैरिनेट रखेंगे ना, उतना ज़्यादा ही आपका चिकन सॉफ्ट बनेगा। तो मैंने यहाँ पे चिकन को साइड में रख दिया और फटाफट से मैंने एक कढ़ाई ले ली और गैस पे रख दी। अब चिकन चटपटा बना रहे हैं तो दो करची तेल तो लग ही जाएगा, उसी के साथ में खड़े मसाले भी लगेंगे। तो खड़े मसालों में मेरे पास दो तेज पत्ता है, साथ में एक चम्मच मैंने काली मिर्च का इस्तेमाल किया है और आधी चम्मच मैंने लौंग का इस्तेमाल किया है। उसी के साथ में आप दो काली वाली या फिर बड़ी वाली इलायची का इस्तेमाल करना और तीन हरी वाली इलायची का इस्तेमाल करना। एक चम्मच मैंने लिया है जीरा, आप चाहें तो शाही जीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटी जावित्री है और एक छोटी दालचीनी है। इसके अलावा आपको कोई भी चीज़ ऐड नहीं करनी। गर्मा गर्म तेल के अंदर खड़े मसाले डालिए और उन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से चटकाइए, इससे फ्लेवर सारा का सारा तेल में आ जाएगा और यही तो चाहिए था हमको। और जैसे ही मसाले अच्छी तरीके से पक जाएंगे तब हम खूब सारी प्याज लेंगे और उन्हें तेल के अंदर ऐड कर देंगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, प्याज की कटिंग जब आपने नोटिस करी होगी, मैंने आपको बोल में दिखाया था, एकदम बारीक कटी हुई प्याज का इस्तेमाल करना है। चिकन चटपटा की ग्रेवी थोड़ी सी ढाबा स्टाइल बनाएंगे हम लोग और यहाँ पे मैंने टोटल पाँच बड़ी साइज की प्याज का इस्तेमाल किया है। और अब इन प्याज को हमें लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, यानी कि गोल्डन ब्राउन होता है ना, बहुत ज़्यादा डार्क, थोड़ा सा लाइट करना है। देख सकते हैं आप 10 मिनट का समय लगेगा, लेकिन ये वाली प्रोसेस आपको खाने में फ्लेवर तो देगी, साथ में आपके खाने को एक बढ़िया सा टेक्सचर भी देगी। उसी के साथ में यहाँ पे मेरे पास बारीक कटा हुआ लहसुन है, तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच का इस्तेमाल किया है और इन्हें ऐड कर दिया। और साथ में एक बड़ी चम्मच मैंने अदरक भी एकदम बारीक काटी है, उसे भी ऐड कर दूंगा। और अगर आपको तीखा खाना पसंद है तो दो हरी मिर्चों को भी आप ऐड कर सकते हैं, उसके बीच में चीरा लगाना ना भूलिएगा।
दोस्तों, अगर आपने नोटिस किया कि मैंने प्याज को बहुत ज़्यादा डार्क गोल्डन ब्राउन नहीं किया, थोड़ा सा लाइट रखा, वो इसलिए कि जब तक हम लोग का अदरक और लहसुन पकेगा तब तक हम लोग की प्याज भी अच्छी तरीके से पक जाएगी, जैसे कि अभी पक चुकी है। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं फटाफट से मैरिनेटेड चिकन को ऐड कर दूंगा, एक एक लेग पीस को ऐड करूंगा और उसके बाद में बोल के अंदर जितना भी चिकन था हम उसको भी ऐड कर देंगे। चटपटा चिकन को चटपटा बनाने का राज ये है कि इसकी भुनाई बहुत ही बढ़िया तरीके से होनी चाहिए। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया हम बीच बीच में ऐड करते रहेंगे, लेकिन एकदम हाई फ्लेम पे आप इस चिकन की भुनाई को शुरू कर दीजिएगा। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि इस ग्रेवी को, दही को और चिकन को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। देख सकते हैं आप दोस्तों, बढ़िया से आप कोशिश कीजिए अच्छी तरीके से दो मिनट के अंदर पूरा का पूरा चिकन मिल जाएगा और पाँच मिनट एकदम हाई फ्लेम पे आपको इसे पकाना है, जिससे कि चिकन का और साथ में मैरिनेशन का टेम्परेचर ग्रेवी के बराबर में आ जाए। और देखिए आप, पाँच मिनट के बाद तो चिकन की रंगत ही बदल गई है और ये तो बहुत ही ज़्यादा लजीज दिखने लगा है अभी से। लेकिन मैंने पाँच मिनट बस इसकी हाई फ्लेम पे रोस्टिंग करी है। देख सकते हैं आप, चिकन पे एक छोटी सी परत है जो कि बहुत ही बढ़िया सी चमक दे रही है। तो मैं इस चिकन को अच्छी तरीके से मिलाते जाऊंगा। अब यहाँ पे हम लोग को करना क्या है, यहाँ पे हम लोग को करना यह है कि चिकन का पानी सुखा देना है, तभी हम इसके अंदर मसाले डालेंगे और उसी से ये चटपटा बनेगा। तो मैंने क्या किया, पाँच मिनट इसको हाई फ्लेम पे और पकाया। तो टोटल हमने दस मिनट इसको हाई फ्लेम पे पका चुके हैं। अब आप देखिए जो कि चमक की परत थी वो थोड़ी सी ज़्यादा मोटी होती जा रही है और बस इसी तरीके से हम लोग को इस चिकन को अच्छी तरीके से पकाते जाना है। और चिकन का पानी काफ़ी ज़्यादा सूख जाने के बाद हम इसके अंदर कुछ पाउडर वाले मसाले ऐड करेंगे। दोस्तों, एक चम्मच देगी मिर्च और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर का मैं इस्तेमाल करूंगा। एक चम्मच मैं नमक का इस्तेमाल करूंगा। नमक हम लोग ने मैरिनेशन में भी डाला है तो आप थोड़ा सा कम रखिएगा। उसी के साथ में मैं एक चम्मच ऐड करूंगा इसके अंदर हल्दी का पाउडर और दो चम्मच मैंने धनिया के पाउडर का इस्तेमाल किया है। नमक का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है आपको, क्योंकि हम लोग ने मैरिनेशन में पहले से ही ऐड करके रखा है। धीमे धीमे आप चिकन को मिलाते जाएंगे तो देखिए क्या रंगत आती जा रही है, आती जा रही है। और अब आप ये देख सकते हैं बिल्कुल बेहतरीन सा हम लोग का चटपटा चिकन दिखने लगा है और लेग पीस भी बहुत ही अच्छी तरीके से पकने लगा है। ये कमाल था हम लोग के चिकन को मैरिनेट करने का। और चिकन को मसालों के साथ बस दो से तीन मिनट आपको भूनना है लो फ्लेम पे, और उसके बाद गैस की फ्लेम को तेज कीजिए और बढ़िया सा गर्मा गर्म पानी ऐड कर दीजिए, जिससे कि आपकी ग्रेवी का टेम्परेचर, चिकन का टेम्परेचर बहुत ही बढ़िया रहे। और भाई इसको एक बार बहुत ही अच्छी तरीके से आपको मिक्स भी करना है। ध्यान इस चीज़ का देना है दोस्तों, अगर आप ग्रेवी चाहते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कीजिए। अगर आप सेमी ग्रेवी चाहते हैं, जो कि ग्रेवी और एकदम गाढ़ी ग्रेवी के बीच का जो टेक्सचर रहता है, तो आप थोड़ा सा मीडियम पानी ऐड कीजिएगा। मैं चिकन में इतना पानी ऐड करता हूँ कि चिकन अच्छी तरीके से ढक जाए, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और इसको नीचे से अच्छी तरीके से चलाइएगा ताकि कोई मसाला छूट ना जाए। और हमें यहाँ पे एकदम हाई फ्लेम पे इसको कवर कर देना है और पाँच मिनट तक के लिए इसको पकने देना है। पाँच मिनट के बाद हम खोल के देखते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों, ग्रेवी हल्की सी रिड्यूस हुई है, लेकिन इससे हम लोग का चिकन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट पकेगा। तो मैं इसको एक बार बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देता हूँ और अभी मैं आपको अगर लेग पीस दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक पक चुका है, लेकिन जो चिकन के सीने के पीसेस हैं उनमें थोड़ी सी कसर बाकी है, तो इसलिए मैं गैस की फ्लेम को एकदम धीमा कर दूंगा। फटाफट से आप गैस का नॉब घुमा दीजिए और इसको ढक दीजिए स्पीड में। तो मैं फटाफट से गैस को एकदम धीमे कर दूंगा। उससे होगा ये कि चिकन हम लोग का जब स्लोली स्लोली पकेगा ना तो वो फ्लेवर बहुत ही अच्छा देगा। और कवर करने के बाद पाँच मिनट पका लेने के बाद आप गैस को बंद कर दीजिए और पंद्रह मिनट इसको ढका रहने दीजिएगा। और फिर हम खोल के देखते हैं हम लोग का चिकन चटपटा दिख कैसा रहा है। चिकन चटपटा के अंदर अगर आपने आधा चम्मच चाट मसाला डाल दिया, सच मानो उसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। उसी के साथ में आपको इसके अंदर बहुत ही ज़रा सा गरम मसाला डालना है। वैसे तो डालने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि मैंने जिस तरीके से बनाया उसमें गरम मसाला लगेगा नहीं, लेकिन फिर भी चिकन को चटपटा करने के लिए हम आधा चम्मच गरम मसाला तो डालेंगे ही और साथ में कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे। और जब आप इस चटपटे चिकन को एक बार मिक्स करेंगे, इसकी खुशबू से सब आपके घर वाले दीवाने होने वाले हैं, क्योंकि खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब था। आपने देखा कि बनाने में भी बहुत ही आसान था। और देखिए चिकन के ऊपर मसाला कितनी बढ़िया तरीके से चढ़ चुका है और इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा लाजवाब था। ग्रेवी को मैंने बिल्कुल ढाबा स्टाइल रखा है दोस्तों, टमाटर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा सा दही और थोड़ा सा नींबू से खटास आ जाएगी बहुत ही बढ़िया सी, और दही जो है खट्टा वाला इस्तेमाल नहीं करना है। और अगर आप मेरी इन बताई हुई टिप्स का इस्तेमाल करते हैं और घर पे इसको बनाते हैं तो सच मानिए बहुत ही ज़्यादा लाजवाब चटपटा चिकन बन के तैयार होगा, जिसको खाने के लिए हम भी बहुत ही ज़्यादा बेताब थे। और साथ में मैं आपको बताता हूं कि चिकन के पीसेस कितनी बढ़िया तरीके से गले हुए हैं। तो देख सकते हैं कि चिकन को जब भी मैं छू रहा हूं तो बढ़िया से पीसेस टूट रहे हैं। ये हम लोग के मैरिनेशन का कमाल था दोस्तों। पंद्रह मिनट का मैरिनेशन है सिर्फ और सिर्फ। देखिए आप फटाफट से चिकन चटपटा बन गया। और रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल पर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पर लाइक करिएगा, और हम फिर मिलेंगे नई नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।